सुप्रभात प्यारे बच्चों, मैं अंजलि चौधरी कक्षा आठ विषय हिंदी में आपका पुनः स्वागत करती हूँ। बच्चों, कल हमने पाठ एक उठो धरा के अमर सपूतों नामक कविता का अध्ययन किया था। आज हम उसके आगे का कार्य, अभ्यास कार्य शुरू करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये शब्दार्थ हैं बच्चों, ये मैं आपको कॉपी पर भी भेजूंगी, लेकिन आप एक बार इसका अभ्यास कर लीजिए। धरा, पृथ्वी, निर्माण, रचना, स्फूर्ति, चेतना, जोश, उमंग, ज्योति, प्रकाश, मुरझाए, मुरझाए, मुरझाना, मुरझाया भी हो सकता है, कोई भी दोनों का समान आंसर, समान उत्तर हो सकता है। मुरझाए हुए किस, जिनकी मुस्कान लुप्त हो गई हो, यानी आपने यहाँ समझा है इस मुरझाए शब्द का क्या अर्थ है। जैसे आपने एक फूल को देखा है, फूल कितना सुंदर लगता है, लेकिन जब वो मुरझा जाता है तो यानी उसकी मुस्कान, यानी उसकी सुंदरता सारी लुप्त यानी गायब हो जाती है, उसके लिए मुरझाए बोला जाता है। काया, शरीर, मंगलमय शुभ ऊर्जा का संचार करने वाली। जग, उद्यान, जग उद्यान ये एक शब्द है, जग इधर है, उद्यान इधर है। जीवन रूपी बगिया। आवाहन करो, आमंत्रित करो। क, सही विकल्प के सामने सही का चिन्ह लगाइए। प्रस्तुत कविता में कवि किसका आवाहन करता है? नगरवासियों का, ग्रामवासियों का या देश के सपूतों का? तो कविता में किसका करा गया है? देश के सपूतों का, इसलिए हमने यहाँ पर इसको सही किया। नंबर दो, प्रस्तुत कविता में कवि किसका नवनिर्माण करने के लिए कहता है? देश का, विद्यालय का, देश के सभी उद्यानों का। तो ये आपने भी समझा है किसका? देश का। तीन, कवि ने कवि ने देश के सपूतों से अपेक्षाएं की हैं। कौन सी अपेक्षाएं की हैं? देश की जनता में ज्ञान का प्रकाश भरने की, देश की जनता में नवजीवन का संचार करने की, या उपरोक्त दोनों, यानी दोनों। अब आपने यहाँ कविता को पढ़ा और समझा तो क्या है? दोनों आंसर है। कवि ने देश को नवजीवन संचार के लिए भी चेतना दी है और देश की जनता को ज्ञान देने की भी कोशिश की है, इसलिए हम दोनों को यहाँ पर सही करेंगे। नंबर चार, नया निर्माण में कवि का तात्पर्य है टूटी हुई इमारतों को पुनः बनाना, बेघर लोगों को फिर से बसाना, वैज्ञानिक प्रगति के अनुसार देश का विकास करना। तो वैज्ञानिक प्रगति के अनुसार देश का विकास करना, हम यहाँ इसको सही करेंगे। कविता में कवि ने प्रेरणा दी है निरंतर आगे बढ़ते रहने की, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होने की, या देश के नवनिर्माण की। तो हमने यहाँ क्या किया? देश के नवनिर्माण को सही किया। ख, कविता की छूटी हुई पंक्तियों को पूर्ण करिए। तो ये आपकी किताब में है, इसका मैं आपको चित्र भेजूँगी, इसको आप अपनी आ, उसमें अपनी किताब में इसको आप लिख लेंगे। व्याकरण बोध। अब हम इस पाठ का बच्चों व्याकरण बोध का कार्य करेंगे। क, तीन तीन पर्यायवाची शब्द लिखिए। आप सभी जानते हैं पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं। धरा, क्या बोलते हैं धरा? धरती, पृथ्वी, वसुधा, सुमन, फूल, पुष्प, कुसुम, विहग, खग, पक्षी, पखेरु, सरस्वती, हंसवाहिनी, शारदा, ज्ञानदा। ख, इनके तत्सम रूप लिखिए। आप कक्षा आठ में हैं, आप तत्सम भी जानते हैं क्या होते हैं। सपूत, सुपुत्र, किरण, किरण, आस, आशा, सांस, श्वास, भौरा, भ्रमर, आँख, अक्षी। ग, इनके समानार्थी शब्द लिखिए। समान, जग, संसार, शुभ। ये समानार्थी बच्चों और पर्यायवाची जो मैंने अभी आपको ऊपर पढ़ाए थे, पर्यायवाची यानी समान अर्थ देने वाले, वहाँ आपको पर्यायवाची तीन तीन पूछा है, यहाँ पर वही मतलब होता है, समान अर्थ का भी वही मतलब, लेकिन यहाँ पर इसको आपको एक ही बताना है। जैसे जग, संसार, मंगल, शुभ, पुनः फिर से, उद्यान, बगीचा, निर्माण, बनाना, नव, नया, पावन, पवित्र, शत, असंख्य, नूतन, नवीन। सही विकल्प के आगे सही का चिन्ह लगाइए। प्रातः का विलोम क्या होगा बच्चों? साय। निर्माण का विध्वंस, निर्माण करना यानी बनाना, विध्वंस करना, नष्ट कर देना। रक्षक का भक्षक। आशा का विलोम निराशा। ज्ञान का विलोम अज्ञान। आप विलोम शब्द पर्यायवाची आप सभी जानते हैं, आप कक्षा आठ के हैं। बेटा, आपका अभ्यास कार्य पाठ एक का पूर्ण हो चुका है। इससे अगले वीडियो में हम आपको कॉपी में कार्य कराएँगे। सभी बच्चे वर्क कार्य करने के लिए अपनी कॉपी तैयार रखें। धन्यवाद।